Integral zero to infinity x by one plus x into one plus x square d x. ये चार ऑप्शन है और ये more than one correct option इसमें सही हो सकता है। तो बताना है कौन कौन सा ऑप्शन इसमें सही है। देखो I equal to मानते हैं हम लोग, I equal to है जीरो टू इन्फिनिटी और x into d x by one plus x into one plus x square, ठीक है, ये लिखा हुआ है। तो यहाँ पे हम लोग कुछ सब्सटीट्यूशन करते हैं कि x को लिखते हैं हम लोग वन बाई टी, ठीक है, x को लिखेंगे वन बाई टी, तो इसका डिफ्रेंसिएशन अगर करेंगे तो dx इक्वल टू हो जाएगा minus one by t square into d t. अब इस इंटीग्रेशन में सब्सटीट्यूट करेंगे तो देखो I equal to कितना हो जाएगा, I equal to का जीरो, अच्छा जब जो रखेंगे जीरो तो यहाँ पे होगा इन्फिनिटी, ठीक है, t का वैल्यू अब t में जा रहे हैं ना सब्सटीट्यूशन, तो x का वैल्यू जीरो रखेंगे तो t का वैल्यू इन्फिनिटी होगा, x का वैल्यू इन्फिनिटी रखेंगे तो t का वैल्यू जीरो होगा, तो इन्फिनिटी जीरो हो जाएगा। और यहाँ पे x है, यहाँ पे लिख देंगे वन बाई टी, ठीक है, और dx को लिखेंगे minus one by t square into d t, और यहाँ पे हो जाएगा one plus one by t और ये होगा one plus one by t square, ठीक है। इसको थोड़ा और हम लोग सिंप्लीफाई करेंगे और ये जो माइनस है ना, माइनस बाहर आ जाएगा, वो माइनस लगा देंगे हम इस जो लिमिट है उसको रेसिप्रोकल करने में, इस मतलब इंटरचेंज करने में, तो ये जीरो से इन्फिनिटी हो जाएगा, माइनस हट गया। अब देखो डिवाइड में लिखा हुआ है one plus one by t, तो ये तो होगा t plus one by t, ठीक है, और यहाँ पर होगा t square plus one by t square, तो डिवाइड में टी क्यू आ जाएगा, ऊपर में डिवाइड में टी क्यू है, कट जाएगा ना, तो यहाँ क्या बचेगा d t by t plus one into t square plus one. तो देखो I equal to अब हो जाएगा, ये जो टी में वेरिएबल है उसको हम लोग डमी वेरिएबल चेंज कर सकते हैं, तो जीरो से इन्फिनिटी हो जाएगा, और जहाँ जहाँ टी लिखा हुआ है उसको हम लोग वेरिएबल चेंज करेंगे डी एक्स बाई और one plus x into one plus x square हो जाएगा, ठीक है। अब देखो ये I equal to यही है, वो जो I equal to था वो इसमें कन्वर्ट हो गया, तो कोई ऑप्शन मैच कर रहा है क्या? हर स्टेप में मैच कराना है ऑप्शन। देखो एक तो d x by one plus x into one plus x square zero से इन्फिनिटी है ना ये वाला, तो एक तो सी ऑप्शन मैच कर रहा है, ठीक है। अब इसको हम लोग सॉल्व करने की कोशिश करेंगे, इसको इक्वेशन वन मानेंगे, इसको इक्वेशन टू मानेंगे और इक्वेशन वन और टू को ऐड करेंगे, ऐड करेंगे तो इक्वेशन वन और टू को ऐड करेंगे तो ये तो हो जाएगा two I equal to, two I equal to होगा। अब देखो ऊपर में एक्स डी एक्स बाई दोनों का डिनोमिनेटर सेम है ना, जब दोनों का डिनोमिनेटर सेम है तो डिनोमिनेटर लिख देते हैं one plus x into one plus x square, और उसका डिनोमिनेटर एक्स है, इसका इसका उसका न्यूमरेटर एक्स है, इसका न्यूमरेटर वन है, तो एक्स प्लस वन हो जाएगा ऐड करने से, और हो जाएगा डी एक्स। देखो x plus one x plus one cut जाएगा ना, तो हो जाएगा जीरो से infinity one by one plus x square into d x, ठीक है। तो टू आई इक्वल टू अब हो जाएगा, ये देखो one by one plus x square का इंटीग्रेशन tan इनवर्स एक्स होता है, तो tan इनवर्स एक्स जीरो से इन्फिनिटी, जब इन्फिनिटी रखें tan inverse infinity pi by two होता है, minus tan inverse zero zero होता है।
तो यहाँ से आई का वैल्यू कितना आ जाएगा देखो, आई का वैल्यू हो जाएगा पाई बाई टू और ये टू जो है वो डिवाइड में जाएगा तो पाई बाई फोर ना हो जाएगा, तो आई का वैल्यू पाई बाई फोर भी आ रहा है। तो पाई बाई फोर कौन सा ऑप्शन में है, ए ऑप्शन में है, ठीक है। तो पाई बाई टू नहीं आ रहा, तो ए और सी, ए और सी इसका करेक्ट ऑप्शन होगा।